तो हेलो वीवर्स आज असल में क्या है हमारी गाड़ी दोड़ा से खराब हो गई थी खराब क्या मतलब वो इसका ठीके वाला डूर उनलॉक बुलता नहीं था है चुनाओं में गय थे और उसके बाद जब हम लोटे हैं तो देखा है उसमें एसी भी काम नहीं कर रहा है तो हम जोटीन अथमी लगें गाड़ी को ठीक करने में तो अभी लगाड़ी ठीक करेंगे अभी कितना समय लगता इसके अब आज अवारे साथ हमारे मित्र भी देखिए यहां मिल गया है कस्मीक बतलब यह भी अपनी गाड़ी ठीक करा रहे थे अबरेज जी है देखिए यह भी एलेक्शन ड्यूटी में थे अब पूरा मतलब दो तीन दिन इसी ड्यूटी में ही बेस्त रहे लेकिन ठाकान के बावजूत भी मतलब इनमें जोस कम नहीं है देखिए और यह तुरंथ ही अपनी गाड़ी ठीक कराने आए यहां बहुत सारे अब देखिए गाड़ी उनके फिर मिलता है अब गाड़ी खुल गाड़ी देखिए पूरा अब गाड़ी यहां पर दिन बना रहे अच्छा मेकैनिक है जो रेसी कभी बनवाँ नहीं होते इनी इसे बनवाई है वड़िया बनाते रहे हैं अब तो आप दो आप गाड़ी का पर भाज़ी करें हैं इक अगार कर रहें वाज़ी कर रहे हैं तो आप को अच्मियां लगे हुए है उता एलेक्री जोड़ने में है एलेक्री को काम देखे है मिलें चाहे शौहा गुद गया था तो इसे किर्दों एसार वार काट दिया है लड़ी लड़ा सर पना रहे हैं कि लगे हुए कि फाइनली अभी गाड़ी ठीक हो चुकी है और इसमें एसी भी गड़बड हो गया था और पिछ अंदर एक चुहा गुज़ गया था जिसके कारण तार हो गड़ा खट गया थे तो अब हमने वह सही करा लिया है और काफी दो-तिन घंटे उसको मसकत करनी परी म करने को अभी मैं कोई ट्राफिक सिग्नल पर खड़ा हूं गाड़ियां आ जा रही है और मैं घर के तरफ निकलना हूं तो विवर्स गाड़ी में खर्चा भी काफी हो गया है टेकनिकल काम होते हैं और कुछ AC पाइप भी लिक हो गया था तो वो सकता है किसी टक्कर हो गई ह हो तो कहीं से इचे पार्ट में तो लीकेज हो रहा था तो वी गर्मियों को समय आ रहा तो AC कराना बहुत जरूरी है वरना गड़बड हो जाएगा पसीने छूट जाएंगे हमारे ठीक है ना तो एलक्सन के अगले दिन का यह मौसम है अभी जो धे धूप निकली हुई है च अपने नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताइए और जल्दी से इसको सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए तेंटें बाए बाए